स्पॉंसर्ट बाई सौरनावा जूलिर्स मोती बाजार मंडी सोने सी चमकाएं अपनी खुब सूर्ती वैश्विक महमारी कुरोना के कारण लंबे अंतराल तक प्रदेश के सबी सिक्षन संस्थान बंद रहे अब राज्य सरकार ने इन सिक्षन संस्थानों को नियमित रूप से संचालित कर दिया है बच्चे रोजाना नियमित रूप से स्कूल आकर स्थिक्षा ग्रहन कर रहे हैं लेकिन इस वैश्विक महमारी के कारण बच्चों पर कोई दुश प्रभाब ना पड़े इसके लिए मडी जिला परशासन ने स्कूली बच्चों को जागरू करने का कारे शुरू करतिया है मडी जिला रेड ग्रॉस सूसाइटी ने जिला हर में सर्व के नाम से वॉलिंटियरों की फौज खड़ी की है जिला में सर्व वॉलिंटियरों की संख्या 10,612 है जबकि 172 वॉलिंटियर मास्टर ट्रेनर है रांकि यह वॉलिंटियर और ट्रेनर आपदा के समय मदद करते हैं लेकिन करोना काल में भी इन्होंने बेहतरीन सेवाएं दी थी अब स्कूल खुलने पर जिला प्रशासन ने फिर से इनकी मदद ली है डी सी मंदी रिगवे ठाकोड ने बताया कि सर्व के वलिंटियर मास्टर ट्रेनर अपने अपने क्षेतरों के सभी सरकारी और इनीजी स्कूलों में जाकर बच्चों को करोना के प्रती जागरू कर रहे हैं उन्होंने बताया कि बच्चे सबसे बेहतरीन संदेश वाहक होते हैं और उनके माध्यम से घर गाउं तक इस जागरूपता को पहुंचाने का प्रयास किया जा रहा है बिसी मंडी ने कहा कि जब तक करोना वैक्सीन सभी को नहीं लग जाती तब तक इससे बचाओ के नियमों का पालन करना बेहत जरूरी है जब से schools खुले हैं जिनामंडी में विशेशता जो सरकारी schools जो जब से खुले हैं और private schools भी है सारे volunteers अपने अपने शेतर में जो respective schools से वहाँ पर जा रहे हैं और COVID-appropriate behavior के बारे में बच्चों को जानकारी दे रहे हैं क्योंकि बच्चे जो स्कूल में हैं हमारे लिए सबसे बड़ा सोर्स आफ कम्यूनिकेशन है कि उनके माध्यम से हम हर घर तक पहुंचेंगे और यह कोविड से जो लड़ाई है जिसमें कि जहां अब एक और पर हमारी वैक्सिनेशन पहुंच गई है और कुछ लोगों को वैक अपने क्षेतर के सरकारी और इनीजी स्कूलों में जाकर बच्चों को कुरोना से बचाव के उपाए बता रहे हैं सर वॉलिंटियर जोती भठानिया ने बताय कि वह बच्चों को बार बार हार धोने सैनिटाइज करने दो गज की दूरी रखने और किसी भी वस्तू को ग्रू कर रहे हैं लगा सकें और अपने सबी स्कूलों के चात्र चात्राओं को जो है वो इस कुरोना से मुक्त कर सकें वहीं स्कूली बच्चे भी उन्हें दिये जा रहे हैं ग्यान को लेकर खासे उत्साहित नजर आ रहे हैं स्कूली चात्रा जागरिती ने बताए कि रेड क्रोस के मादियम से उन्हें बेहतरीन जानकारी मिली है और वहां उनका पूरी तरह से पालन भी कर रही है निश्चित रूप से करोना जैसी वहामारी से बचाव में जागरुकता ही सबसे बहतरीन मादियम बनकर सामया है ऐसे में जरूरी हो जाता है कि हम जागरूता के इन प्रियासों को निरंतर जारी रखें और करोना से लड़ाई के लिए बनाए गए नियमों का पालन करते रहें फेस्बुक पर पोलिस्टार हिमाचल का पेज लाइक करें और यूट्यूब पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें